Hello friends, this is Hitesh and welcome to special notes. दोस्तों, अभी जो कुछ वीडियोज लास्ट आई हैं उनमें हमने शिक्षण विधियों के बारे में बात की है और आज की इस वीडियो में भी हम शिक्षण विधियां ही देखेंगे। आज हम देखेंगे कहानी शिक्षण की विधियां। तो देखिए, किसी घटना या तथ्य का भावात्मक कथात्मक प्रस्तुतिकरण कहानी है। कोई भी घटना होती है या तथ्य होता है, उसका भावात्मक कथात्मक कथा के रूप में भावों को ऐड करते हुए उसको प्रस्तुत करना ही क्या है, कहानी है। कल्पना शक्ति का विकास कहानी शिक्षण का मुख्य उद्देश्य है। यानी जो कहानियाँ होती हैं वो कल्पनाओं पर भी आधारित होती हैं, जिनका वास्तविकता से कई बार कोई मतलब नहीं रहता है, तो इससे कल्पना शक्ति का विकास भी होता है। इसके अतिरिक्त श्रवण कौशल, नैतिक गुणों, तर्क क्षमता का विकास करना कहानी शिक्षण का गौण उद्देश्य है। यानी कहानी शिक्षण से इन सब का विकास भी होता है। अब देखते हैं कहानी शिक्षण की विधियां। तो पहली विधि है दोस्तों कहानी कथन विधि। पहली विधि है कहानी कथन विधि। इस विधि में अध्यापक विद्यार्थियों को मौखिक रूप से कोई कहानी सुनाता है, विद्यार्थी उसे ध्यानपूर्वक सुनते हैं। इसके पश्चात अध्यापक द्वारा उस कहानी के मूल भाव व नैतिक शिक्षा से संबंधी प्रश्न किए जाते हैं। यानी कि सबसे पहले जो अध्यापक है वो कहानी बच्चों को वर्बली सुनाता है, मौखिक रूप से सुनाता है और बच्चे हैं वो ध्यानपूर्वक सुनते भी हैं। उसके पश्चात अध्यापक उसी कहानी के बारे में मूल भाव, नैतिक शिक्षा से संबंधित है वो बताता है। विद्यार्थी अपनी अपनी कल्पना शक्ति या फिर तर्क क्षमता व रुचि के आधार पर अलग-अलग शुद्ध अशुद्ध उत्तर देते हैं। यानी पहले कहानी सुनाता है टीचर, फिर उसी के बारे में प्रश्न करता है। तो सभी जो विद्यार्थी हैं अपनी अपनी कल्पना शक्ति के आधार पर अलग-अलग आंसर करते हैं। इसके पश्चात अध्यापक द्वारा उनका सही मूल भाव प्रस्तुत किया जाता है। इस विधि से विद्यार्थी में कल्पना शक्ति का विकास हो जाता है। ठीक है, यह पूर्व प्राथमिक स्तर पर कहानी शिक्षण की सर्वश्रेष्ठ विधि है। ये चीज़ ध्यान रखना है कि पूर्व प्राथमिक स्तर पर कहानी शिक्षण की सर्वश्रेष्ठ विधि कौन सी है, कहानी कथन विधि। तो ये था अपना कहानी कथन विधि। फिर आता है दोस्तों अपनी चित्र आधारित कहानी विधि, पहला था कहानी कथन विधि, दूसरा है चित्र आधारित कहानी विधि। इस विधि का प्रयोग प्राथमिक स्तर पर, वो पहले वाली थी पूर्व प्राथमिक स्तर, यह है प्राथमिक स्तर पर कहानी शिक्षण के लिए किया जाता है। इस विधि में अध्यापक अधिगमकर्ता को ऐसी कहानी पढ़ने के लिए कहता है जो पूर्णतया चित्र पर आधारित होती है, यानी बच्चों को ऐसी कहानी देता है पढ़ने के लिए जो पूर्णतया चित्रों पर आधारित होती है। अंत में अध्यापक उस कहानी के मूल भाव व नैतिक शिक्षा से संबंधित प्रश्न अधिगमकर्ता से करवाता है तथा उनके विचार जानने के बाद अध्यापक सही उत्तर बताता है। यानी जो चित्र देता है अध्यापक, चित्र बेस्ड जो कहानी होती है उसको पढ़ने के लिए कहता है, फिर अध्यापक उसके मूल भाव नैतिक शिक्षा से संबंधित प्रश्न बच्चों से करता है और बाद में उनके सही आंसर भी बच्चों को बताता है। तो ये है प्राथमिक स्तर के लिए कहानी शिक्षण की विधि। फिर आता है दोस्तों अधूरी कहानी पूर्ति विधि। ये तीसरा प्रकार है अपना कहानी, तो तीसरी विधि है अपनी जो कहानी शिक्षण की विधि है वो तीसरी है। इस विधि का प्रयोग उच्च प्राथमिक, पहली थी पूर्व प्राथमिक के लिए, दूसरा था अपना प्राथमिक के लिए, अब है उच्च प्राथमिक स्तर के लिए किया जाता है। इस विधि में अध्यापक किसी कहानी को मौखिक अथवा लिखित रूप में अधूरी छोड़ देता है, यानी कि कोई कहानी होती है उसको जो शिक्षक है वो अधूरी छोड़ देता है। विद्यार्थियों को उस कहानी को पूरा करने के लिए कहा जाता है। विद्यार्थी अपनी कल्पना शक्ति व सोच के अनुसार उस कहानी को पूरा करते हैं, यानी कि बच्चों को अधूरी कहानी देता है, बच्चे अपनी अपनी सोच के अनुसार उस कहानी को पूरा करने का प्रयास करते हैं। अधिगमकर्ता में सबसे ज़्यादा कल्पना शक्ति का विकास इस विधि में ही होता है, यानी कि जो बाकी विधियां हैं उनसे सबसे ज़्यादा जो विकास है कल्पना शक्ति का इसी विधि में होता है। तो दोस्तों ये आज हमने पढ़ा कहानी शिक्षण की विधियाँ। बाकी इसी प्रकार की और वीडियो भी आने वाली हैं दोस्तों। वीडियो आपको पसंद आई हो तो आप लाइक शेयर कर सकते हैं। बाकी मिलते हैं इसी प्रकार की और वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय।